हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। चलिए कंटिन्यू करते हैं अपना डिस्कशन, जिसमें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं History of Medieval India के बारे में, मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में, राइट। देखिए अभी हम लोग बात कर रहे हैं राष्ट्रकूट वंश के बारे में। चलिए कंटिन्यू करते हैं अपना डिस्कशन। तो देखें, देखिए आज हम लोग बात करेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ द Rashtrakutas के बारे में कि जो राष्ट्रकूट वंश है उसका क्या सिग्निफिकेंस है, उसका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है, उसका क्या महत्व है, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखें, सबसे पहले बात करते हैं कि जो राष्ट्रकूट वंश है उसके एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में बात करते हैं, उनकी प्रशासन प्रणाली के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो देखें, देखिए राष्ट्रकूट वंश में जो राजा हुआ करता था, जो शासक हुआ करता था, वो शासन का वास्तविक प्रधान होता था। इसका मतलब ये है कि जो अल्टीमेट पावर है वो राजा के पास में होती थी, सभी शक्तियों का स्रोत जो है वो राजा हुआ करता था। तो ये आपको याद रखना है राजा के बारे में। आगे देखें, देखिए राष्ट्रकूट वंश का जो राजा है, जो शासक है, उसने बहुत सारी गौरवपूर्ण उपाधियां धारण की है, जैसे कि महाराजा धीराज, परमेश्वर, परम भट्टारक, पृथ्वी वल्लभ इत्यादि। तो ये फैक्ट्स हैं, ये आपको याद रखने हैं राजा के बारे में। चलिए आगे चलते हैं और अब हम लोग बात करते हैं प्रशासनिक इकाइयों की, राइट, कि जो राष्ट्रकूट वंश है उसका जो प्रशासन है वो कौन-कौन सी प्रशासनिक इकाइयों में बटा हुआ था। तो देखें, देखिए प्रशासन की सबसे बड़ी इकाई हुआ करती थी राष्ट्र। राष्ट्र को ही मंडल भी कहा जाता था। तो आपको याद रखना है कि राष्ट्रकूट वंश में, राष्ट्रकूट साम्राज्य में जो उनका प्रशासन था, उस प्रशासन में सबसे बड़ी इकाई जो थी वो राष्ट्र थी। राष्ट्र को ही मंडल भी कहा जाता था। राष्ट्र का जो हेड हुआ करता था उसका नाम था राष्ट्रपति। तो आपको याद रखना है राष्ट्र जो है अनेक विषयों में बटा होता था, राइट, और विषय का जो हेड होता था उसको कहते थे विषयपति। तो आपको याद रखना है विषय जो है वो भुक्तियों में बटा होता था और भुक्ति का जो हेड है उसको कहा जाता था भोगपति। और राष्ट्रकूट वंश में ये जो भुक्ति है इसको नाडु भी कहा जाता था। तो आपको याद रखना है कि जो भुक्ति है राष्ट्रकूट वंश में इसको नाडु भी कहा जाता था, नाडु याद रखना है आपको। जो भुक्ति जो है वो वापस से ग्रामों में बटी होती थी और जो ग्राम का हेड था उसका नाम था ग्रामिक या फिर ग्रामपति, राइट। तो देखिए यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं राष्ट्रकूट वंश की। राष्ट्रकूट वंश का जो प्रशासन है उसकी प्रशासनिक इकाइयों की हम लोग बात कर रहे हैं। तो आपको याद रखना है कि सबसे बड़ी इकाई का क्या नाम है, राष्ट्र है, जिसे मंडल भी कहा जाता है। इसका हेड है राष्ट्रपति। राष्ट्र जो है वो विश्व में बटा होता है। विषय का हेड है विषयपति। विषय जो है वो वापस से भुक्ति में बटा होता है। भुक्ति को राष्ट्रकूट वंश में नाडु भी कहा जाता है, नाडु, तो आपको याद रखना है। और भुक्ति का जो हेड है यह है भोगपति।
भुक्ति जो है वापस से ग्राम में बटी होती थी, ग्राम का हेड है ग्रामपति। तो आपको याद रखना है कि सबसे छोटी इकाई क्या है, ग्राम है, राइट। तो देखें, देखिए जो प्रशासन है इसका प्रमुख कार्य क्या होता था, इसका प्रमुख कार्य जो है वो कानून व्यवस्था को बनाए रखना, राइट, और जो राजस्व व्यवस्था है उसको बनाए रखना, जो राजस्व है उसको इकट्ठा करना और उसके हिसाब से जो शासन है उसको चलाना। तो ये काम हुआ करता था प्रशासन का, जो कि आज भी है, तो आपको याद रखना है। चलिए देखिए, हम लोगों ने इससे पहले बात की है गुर्जर प्रतिहार वंश की और उनके प्रशासन की बात की थी, और उससे पहले हम लोगों ने बात की थी पाल वंश की और उनके प्रशासन के बारे में भी हम लोगों ने बात की थी, और वहाँ पर भी हमने ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है उनकी प्रशासनिक इकाइयों के बारे में बात की थी। चलिए वापस से रिवीजन करते हैं एक बार फिर से। तो देखें यहाँ पर है ये पाल वंश और पाल वंश के प्रशासन के बारे में यहाँ पर बताया गया है, उसकी प्रशासनिक इकाइयों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। इसी प्रकार से यहाँ पर गुर्जर प्रतिहार वंश के प्रशासनिक इकाइयों के बारे में बताया गया है और यहाँ पर राष्ट्रकूट वंश के, राइट। तो देखते हैं, देखिए इसके बारे में हम लोगों ने बात की थी। पाल वंश में जो प्रशासन की सबसे बड़ी इकाई थी वो क्या थी, भुक्ति थी, राइट। भुक्ति के बाद में विषय, विषय के बाद में विधि और विधि के बाद में मंडल और मंडल के बाद में ग्राम। तो आपको याद रखना है कि पाल वंश में सबसे बड़ी इकाई भुक्ति है। भुक्ति जो है विषयों में बटी होती है और विषय जो है विधि में, विधि जो है मंडल में और मंडल जो है ग्राम में बटे होते हैं। तो आपको याद रखना है पाल वंश के बारे में। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि सबसे बड़ी इकाई जो है भुक्ति है पाल वंश में और सबसे छोटी इकाई कौन सी है, ग्राम है, राइट। बात करते हैं गुर्जर प्रतिहार वंश की। तो एक डिफरेंस आपको देखना है यहाँ पर। तो देखें, देखिए गुर्जर प्रतिहार वंश का जो प्रशासन है उसमें सबसे बड़ी इकाई है भुक्ति। भुक्ति जो है वो मंडल में बटी होती है, मंडल जो है विषयों में बटे होते हैं और विषय जो है ग्राम में बटे होते हैं। तो आपको याद रखना है कि सबसे बड़ी इकाई गुर्जर प्रतिहार वंश के प्रशासन में भुक्ति है। भुक्ति के बाद मंडल, मंडल के बाद विषय और विषय के बाद ग्राम। तो देख सकते हैं आप पाल वंश में भी और गुर्जर प्रतिहार वंश में भी दोनों जगह जो सबसे बड़ी इकाई है वो भुक्ति ही है और सबसे छोटी इकाई जो है वो ग्राम ही है। तो आपको याद रखना है, एक डिफरेंस आपको यहाँ पर देखना है। देखिए जो गुर्जर प्रतिहार वंश है यहाँ पर जो विधि है, विधि नाम की जो प्रशासनिक इकाई है वो नहीं है, राइट। तो एक डिफरेंस आपको देखना है इनके बीच में। आगे देखें, बात करते हैं राष्ट्रकूट वंश की, जिसके बारे में अभी हम लोगों ने बात की। तो देखें, देखिए जो राष्ट्रकूट वंश का प्रशासन है उसमें सबसे बड़ी इकाई है राष्ट्र। राष्ट्र को ही मंडल भी कहते हैं। यहाँ पर राष्ट्र जो है वो विषयों में बटा हुआ है, विषय जो है भुक्ति में बटे हैं और भुक्ति जो है ग्राम में बटी है, राइट। तो देखिए आपको तीनों जगह दिख रहा होगा कि इन तीनों वंशों का जो प्रशासन है उसमें सबसे छोटी इकाई कौन सी है, सबसे छोटी इकाई जो है ग्राम ही है।
तो आपको याद रखना है इनके बारे में, राइट। आगे बात करते हैं सेना की, मिलिट्री की। तो देखते हैं इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो देखें, देखिए जो राष्ट्रकूट वंश है, जो उसकी सेना है, उसकी सेना में जो है पैदल सेना भी शामिल थी, राइट। गज सेना जो हाथियों की सेना थी वो भी शामिल थी, और जो रथ सेना थी वो यहाँ पर शामिल नहीं थी। रथ सेना का अभाव था राष्ट्रकूट वंश में, तो आपको इसके बारे में याद रखना है। देखिए इससे संबंधित एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था इनसे पहले वाले डिस्कशन में। देखिए वहाँ पर हम लोगों ने बात की थी कि जो कंटेम्प्रेरी अकाउंट्स हैं, राइट, जो समकालिक अकाउंट्स हैं उनके अनुसार, या फिर कहें, देखिए एक अरब यात्री हैं जिनका नाम है सुलेमान, राइट। तो जो सुलेमान है इनके जैसे इतिहासकारों ने, या फिर कहें कि इनके जैसे लोग जो भारत में आए हैं, इन्होंने यात्रा की है, तो इन्होंने अपना विवरण दिया है। तो उसके आधार पर यह कहा जाता है कि जो राष्ट्रकूट वंश है उनके पास में बेस्ट इन्फेंट्री हुआ करती थी, उनके पास में सबसे बेहतरीन पैदल सेना हुआ करती थी। तो ये आपको याद रखना है। इसी प्रकार से जो Gurjara-Pratihara वंश है इनके पास में सबसे अच्छी कैवलरी हुआ करती थी, इनके पास में सबसे अच्छे जो हैं घुड़सवार सैनिक थे। और इसी प्रकार से जो Palas हैं, जो पाल वंश हैं, उनके पास में सबसे बड़ी हाथियों की सेना थी। तो ये आपको याद रखना है कि जो कंटेम्प्रेरी अकाउंट्स हैं उनके अनुसार, या फिर कहें कि ऐसे यात्री जैसे कि एक अरब यात्री सुलेमान है, ऐसे जो इतिहासकार हुए हैं उन्होंने लिखा है कि जो राष्ट्रकूट हैं, राष्ट्रकूटों के पास में बेस्ट इन्फेंट्री है, राइट, सबसे अच्छी पैदल सेना है। गुर्जर प्रतिहार वंश के पास में सबसे अच्छी घुड़सवार सेना है, और जो पाल वंश है उसके पास में सबसे अच्छी हाथियों की सेना है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आपको याद रखने हैं इनके बारे में। चलिए आगे चलते हैं। देखें, देखिए जो राजा है, जो शासक है, जो राष्ट्रकूट वंश का राजा है वो वंश के आधार पर बनता है। तो आपको याद रखना है कि ये जो पद है राजा का ये वंशानुगत है। आगे देखें, देखिए राजा के बाद में उसके प्रशासन में, उसके साम्राज्य में जो सबसे बड़ा प्रमुख पदाधिकारी है उसका नाम है चीफ मिनिस्टर। इसी को कहा जाता है महासंधि विग्रही। तो आपको याद रखना है कि राजा के बाद में राष्ट्रकूट वंश में, या फिर कहें कि राष्ट्रकूट वंश का जो प्रशासन है उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी है, सबसे महत्वपूर्ण पदाधिकारी है वो कौन है? चीफ मिनिस्टर है, जिसको कहा जाता है महासंधि विग्रही। और इसी के अंदर काम करते हैं तीन पदाधिकारी, उनके नाम भी आपको याद रखने हैं। इनमें शामिल है आपका कमांडर, कमांडर को कहा जाता है दंडनायक, और दूसरा क्या है? फॉरेन मिनिस्टर, इसका नाम है आपका महाछपताल अधिकारी, और एक और पदाधिकारी है prime minister, right. Prime minister को कहा जा रहा है महामात्य या फिर पूर्णामात्य। तो ये हिरार्की आपको याद रखनी है, ये सिस्टम आपको याद रखना है कि सबसे ऊपर किंग है, शासक है, जिसका पद जो है वो वंशानुगत है। किंग के बाद चीफ मिनिस्टर का स्थान आता है, चीफ मिनिस्टर को ही महासंधि विग्रही कहा जा रहा है, राइट। और चीफ मिनिस्टर के अंदर काम करते हैं ये तीन पदाधिकारी, कमांडर या फिर दंडनायक, फॉरेन मिनिस्टर या फिर महाछपताल अधिकारी और प्राइम मिनिस्टर या फिर महामात्य या फिर इसी को कहा जाता है पूर्णामात्य, राइट। और जैसे कि हम लोगों ने बात की है प्रशासन की, तो उसके बारे में देखते हैं। देखिए प्रशासन की सबसे बड़ी इकाई का नाम है राष्ट्र या फिर इसी को कहा जाता है मंडल, राइट। जो राष्ट्र या फिर मंडल है वो आपका विषय में बटा होता है, जो आज के जिले हैं, राइट। विषय जो है वो नाडूज में बटा होता है। नाडूज को आप तहसील से कंपेयर कर सकते हैं और जो नाडू है वो ग्रामों में बटा होता है, जो विलेजेस है उनमें। तो ये प्रशासनिक इकाइयाँ हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है वो है, तो आपको याद रखना है। तो यहाँ पर यही सब फैक्ट्स लिखे हैं जिनके बारे में अभी हम लोगों ने बात की कि जो राष्ट्रकूट वंश है उसमें जो शासक है, उसमें जो प्रिंस है, जो राजकुमार है, जो राजा है, उसका जो पद है वो हेरिडेटरी है, वंशानुगत है, आपको याद रखना है। राजा के बाद में अगर कोई महत्वपूर्ण पदाधिकारी है तो उसका नाम है चीफ मिनिस्टर, जिसको कहा जा रहा है महासंधि विग्रही, याद रखना है। चीफ मिनिस्टर के अंडर तीन पदाधिकारी काम करते हैं जिनका नाम है, एक है कमांडर या फिर दंडनायक, दूसरा है फॉरेन मिनिस्टर, इसी को कहा जा रहा है महाछपताल अधिकारी, और तीसरे हैं प्राइम मिनिस्टर या फिर महामात्य या फिर पूर्णामात्य, याद रहेगा आपको। एक और पदाधिकारी है यहाँ पर, इसका नाम है महासमानता, राइट। महासमानता जो है ये भी एक अधिकारी होता था, उच्च पदों पर बैठने वाला ये भी एक अधिकारी होता था, तो इसके बारे में भी आप याद रख सकते हैं। आगे जैसे कि हम लोगों ने बात की एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन के बारे में बात की कि जो प्रशासन है वो कौन-कौन सी इकाइयों में बटा होता है उसके बारे में बात करी। तो देखा, देखिए सबसे बड़ी इकाई है मंडल या फिर राष्ट्र, जो प्रोविंसेस हैं वो, तो आपको याद रखना है सबसे बड़ी इकाई मंडल है या राष्ट्र है, और उसके जो हेड हैं वो है राष्ट्रपति। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रख सकते हैं कि जो अमोघ वर्ष प्रथम है, जो राष्ट्रकूट वंश के शासक अमोघ वर्ष प्रथम है, उनके समय कुल 16 राष्ट्र हुआ करते थे, राइट। या फिर कह सकते हैं कि अमोघ वर्ष प्रथम के समय जो राष्ट्रकूट साम्राज्य था वो 16 राष्ट्रों में बटा हुआ था, वो 16 मंडलों में बटा हुआ था, आपको याद रखना है। राष्ट्र या फिर मंडल जो हैं वो विषयों में बटे होते थे, डिस्ट्रिक्ट्स में बटे होते थे, और इनका जो हेड था वो कौन था, विषयपति, राइट। आगे देखें, देखिए विषय जो है वो नाडूज में बटे होते थे। नाडूज में जैसे कि आप सुनते हैं तमिलनाडु इस तरीके का, तो वो नाडूज में बटे होते थे, तो आपको याद रखना है। और जो नाडू का हेड है उसका नाम है नाडू गौड़ा या फिर इसी को कहते हैं नाडू गाउंडा, तो आपको याद रखना है। नाडू जो है वो ग्रामों में या फिर विलेजेस में बटा होता था और विलेज का हेड होता था कौन, ग्रामपति या फिर ग्रामिक या फिर इसी को कहा जाता था प्रभु गाउंडा। तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं एडमिनिस्ट्रेशन की, जो राष्ट्रकूट वंश है उसके एडमिनिस्ट्रेशन की, इनके बारे में आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं। चलिए आगे बात करते हैं कि जो राष्ट्रकूट वंश है उसके समाज के बारे में बात करते हैं, उसकी सोसाइटी के बारे में बात करते हैं, उनकी जो सोशल कंडीशन है उसके बारे में बात करते हैं, इनसे संबंधित जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको देखते हैं। तो देखें देखिए जो राष्ट्रकूट वंश है, जो उनका समाज है, जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है, वो वर्ण व्यवस्था पर आधारित एक समाज था। तो आपको याद रखना है कि जो राष्ट्रकूट वंश का समाज है वो वर्ण व्यवस्था पर आधारित समाज था। जो चार वर्ण हैं आपके, ब्राह्मण वर्ण, क्षत्रिय वर्ण, वैश्य वर्ण और शूद्र वर्ण, इसी वर्ण व्यवस्था पर आधारित समाज था राष्ट्रकूटों का। तो आपको याद रखना चाहिए। इसके बारे में बात करते हैं। देखें कि समाज में जो ब्राह्मण थे उनका सबसे ऊपर स्थान था। तो आपको याद रखना है कि समाज में जो ब्राह्मण थे उनका सबसे ऊपर स्थान था, क्योंकि ये जो चार वर्ण हैं इन चारों वर्णों में भी जो ब्राह्मण वर्ण है वो सबसे ऊपर ही आता है। तो इसी प्रकार से जो राष्ट्रकूट वंश है, जो उनका समाज है, उसमें ब्राह्मणों की जो स्थिति थी वो सबसे अच्छी थी, राइट। आगे देखें, देखिए जो क्षत्रिय थे, क्षत्रिय वंश भी जो है उसकी भी एक विशेष प्रतिष्ठा थी राष्ट्रकूटकालीन समाज में, तो ये भी आपको याद रखना है। आगे देखें, देखिए जो वैश्य है, वैश्यों की स्थिति में गिरावट आई है, राइट। वैश्यों की स्थिति में राष्ट्रकूट वंश में क्या आई है, गिरावट आई है, तो आपको याद रखना है। इसके बारे में अभी हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे। देखें आगे, देखें बात करते हैं शूद्रों की। शूद्रों की स्थिति में कुछ सुधार हुआ है, राइट। राष्ट्रकूट वंश के समय शूद्रों की स्थिति में कुछ सुधार हुआ है, तो ये भी आपको याद रखना है। और एक और फैक्ट देख सकते हैं, यहाँ पर है, ये यहाँ पर लिखा है अस्पृश्यता के बारे में। तो जो अस्पृश्यता है, जो छुआछूत है, उसका यहाँ पर प्रचलन था, राइट। क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं कि जो समाज है ये वर्ण व्यवस्था पर आधारित समाज है, तो आप थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पर छुआछूत जो है, जो अनटचेबिलिटी है, जो अस्पृश्यता है, उसका प्रचलन होगा, राइट। आगे बात करते हैं अब हम महिलाओं की स्थिति की, कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है उसमें महिलाओं की क्या स्थिति थी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में ध्यान से सुनिएगा। तो देखें, देखिए इसमें जो है बाल विवाह का प्रचलन था, याद रखना है। सती प्रथा का प्रचलन नहीं था। देखिए इसके बारे में आपको मैं बताऊं कि सती प्रथा का जो है यहाँ पर जो अपर कास्ट है, राइट, देखिए एक है अपर कास्ट और दूसरी है लोअर कास्ट, राइट। तो जो अपर कास्ट वाले लोग हैं यहाँ पर तो सती प्रथा का प्रचलन था, तो आपको याद रखना है। यहाँ पर तो हमें कुछ ऐसे उदाहरण मिलते हैं अपर कास्ट में सती के, याद रहेगा आपको। लेकिन जो लोअर कास्ट है इसमें हमें ऐसा कोई भी उदाहरण नहीं मिलता सती प्रथा का, तो आपको याद रखना है सती प्रथा के बारे में कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है और उसमें जो अपर कास्ट वाले लोग हैं वहाँ पर तो सती प्रथा का प्रचलन था, लेकिन उनके समाज में जो लोअर कास्ट वाले लोग हैं, जो निम्न वर्ग वाले लोग हैं, वहाँ पर सती प्रथा का प्रचलन नहीं था, तो आपको याद रखना है। आगे देखें, बात करते हैं विधवा से संबंधित कुछ फैक्ट्स की। तो देखें, देखिए जो विधवा हुआ करती थी या फिर कहें जो बेटी थी, जो पुत्री थी, उनको संपत्ति का अधिकार था, उनको जमीन का अधिकार था। तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भूलना नहीं है कि विधवा को संपत्ति का अधिकार हुआ करता था। आगे बात करते हैं, कुछ और बात करते हैं विधवा के बारे में। तो देखें, देखिए जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है इसमें विधवा विवाह का प्रचलन नहीं था। देखिए इससे संबंधित भी आपको याद रखना है कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है और उसमें जो अपर कास्ट वाले लोग हैं, राइट, एक तरफ तो है अपर कास्ट वाले लोग और दूसरी तरफ है लोअर कास्ट वाले लोग, निम्न वर्ग के लोग। एक है, एक तरफ है उच्च वर्ग वाले लोग और दूसरी तरफ है निम्न वर्ग वाले लोग। तो आपको याद रखना है कि इस समाज में जो उच्च वर्ग वाले लोग हैं वहां पर विधवा विवाह का प्रचलन नहीं था, राइट। और जो निम्न वर्ग वाले लोग हैं या फिर कहें कि जो निम्न वर्ग है वहां पर विधवा विवाह का प्रचलन था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये आपको याद रखने हैं। यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं राष्ट्रकूट वंश के समाज के बारे में। आगे देखें कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं सोसाइटी के बारे में, समाज से संबंधित। देखें, देखिए एक इतिहासकार हैं जिनका नाम है अलबरूनी, राइट। तो देखें इनका क्या कहना है। देखिए इनका कहना है कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है उसमें चार वर्ण तो थे ही, राइट, कौन कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो अलबरूनी कहते हैं कि इन चार वर्णों के साथ साथ में ही जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है उसमें 16 प्रकार की और दूसरी जातियां भी थी, राइट। तो आपको याद रखना है कि अलबरूनी ने कहा है कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है उसमें चार वर्णों के साथ में, या फिर कहें कि जो चार बेसिक कास्ट हुआ करती थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इनके साथ साथ में 16 प्रकार की जातियां भी थी। तो आपको याद रखना है इसके बारे में। आगे देखें, देखें जो समाज है उसमें, या फिर कहें कि जो समाज में जो वर्ण व्यवस्था है उसमें जो ब्राह्मण लोग हैं वो सबसे ऊंचे पद पर थे, हाईएस्ट स्टेटस हुआ करता था ब्राह्मणों का, आपको याद रखना है राष्ट्रकूट सोसाइटी में, राष्ट्रकूटकालीन समाज में। आगे देखें, देखिए बात करते हैं कि जो ब्राह्मण है कौन कौन से काम करते थे। तो देखें, देखिए जो शिक्षा से संबंधित, एजुकेशन से संबंधित काम जो है वो ब्राह्मण क्या करते थे। जुडिशरी से संबंधित, न्याय से संबंधित, न्यायपालिका से संबंधित सभी काम ब्राह्मणों के द्वारा किए जाते थे। एस्ट्रोलॉजी से संबंधित, जो ज्योतिष विज्ञान है उससे संबंधित भी सारे काम कौन करते थे? ब्राह्मण ही करते थे। मैथमेटिक्स से संबंधित, पोएट्री करना, फिलोसफी, दर्शन शास्त्र, राइट। तो इस तरीके के तमाम काम कौन कर रहे हैं? तमाम काम कर रहे हैं ब्राह्मण। तो आपको याद रखना है। तो आप देख सकते हैं कि जितने भी काम हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण काम है और ये काम कौन कर रहे हैं? ब्राह्मण कर रहे हैं। तो इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि जो ब्राह्मणों का स्टेटस था वो काफ़ी हाई था इस सोसाइटी में, राइट, काफ़ी ऊंचे पद पर थे। तो आपको याद रखना है। और इन सब के अलावा ब्राह्मणों को जो पद मिलते थे वंश के आधार पर, वहां पर भी रहकर वो काम करते थे। तो आपको याद रखना है ब्राह्मणों के बारे में।
आगे देखें, देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से आपको समझ में आएगा कि थोड़ी देर पहले जो हम लोगों ने बात की है कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है उसमें वैश्यों की स्थिति में थोड़ी गिरावट आई है, तो ये पॉइंट आपका यहाँ से क्लियर होगा। तो देखें, देखिए जो वैदिक स्कूल हुआ करते थे राष्ट्रकूटकालीन समाज में, जो वैदिक स्कूल हुआ करते थे उनमें क्षत्रियों के बच्चे और जो ब्राह्मण थे उनके बच्चे ही पढ़ सकते थे। तो आपको याद रखना है कि राष्ट्रकूटकालीन समाज में जो वैदिक स्कूल होते थे उनमें क्षत्रियों के बच्चे, राइट, और ब्राह्मणों के बच्चे ही पढ़ सकते थे। तो आपको याद रखना है। और इन स्कूलों में जो वैश्य हैं और जो शूद्र हैं, राइट, जो वैश्य हैं और जो शूद्र हैं उनके बच्चे नहीं पढ़ते थे, वो अलाउ नहीं थे। तो आपको याद रखना है इनके बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए आगे चलते हैं, कुछ और बातें करते हैं सोसाइटी से संबंधित। देखिए बात करते हैं इंटरकास्ट मैरिज की, राइट, कि एक कास्ट की दूसरी कास्ट में शादी होना। तो बात करते हैं इंटरकास्ट मैरिज की। तो देखिए आपको याद रखना है कि जो इंटरकास्ट मैरिज है वो अलाउ तो थी, जो वर्ण व्यवस्था के दो ऊपरी वर्ण हैं, ब्राह्मण वर्ण और क्षत्रिय वर्ण, वो इनमें अलाउ तो थी, इंटरकास्ट मैरिज वो इनमें अलाउ तो थी, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि इंटरकास्ट मैरिज होती कैसे थी। देखिए इंटरकास्ट मैरिज तभी हो सकती थी क्षत्रियों और ब्राह्मणों के बीच में जब जो गर्ल है, जो लड़की है वो क्षत्रिय है वो, और जो लड़का हो वो ब्राह्मण हो, राइट। तो इस प्रकार की इंटरकास्ट मैरिज अलाउ थी ब्राह्मण और क्षत्रियों के बीच में। कैसे? जो लड़की है वो क्षत्रिय होनी चाहिए और जो लड़का है वो ब्राह्मण होना चाहिए। तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए जो इंटरकास्ट मैरिज है वो जो निम्न वर्ग है या, या फिर कहें कि इन वर्णों को छोड़कर जो दूसरी जातियां हुआ करती थी, जो दूसरी छोटी जातियां हुआ करती थी, उनमें जो है इंटरकास्ट मैरिज होती थी। वहां पर इंटरकास्ट मैरिज जो है वो फ्रिक्वेंट थी, वहां पर होती थी। तो आपको याद रखना है। आगे देखें, देखिए इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं कि जो महिलाएं हैं और जो पुत्रियां हैं, बेटियां हैं, जो शादी होने के बाद में कहीं दूसरी जगह चली जाती थी, वो जो है उनके पास में संपत्ति और जमीन का अधिकार होता था। जो महिलाएं हैं, जो पुत्रियां हैं, जिनका विवाह हो जाता था और वो कहीं और पर अपने ससुराल में जाकर रहने लगती थी, तो उनका संपत्ति पर और जमीन पर अधिकार होता था। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भूलना नहीं है। आगे बात करते हैं सती की। इसके बारे में अभी हम लोगों ने बात की कि जो सती प्रथा है वैसे तो वो प्रचलन में नहीं थी, राइट, लेकिन अगर जो हमें सती प्रथा के कुछ एग्जाम्पल्स मिलते हैं, कुछ उदाहरण मिलते हैं, तो वो रॉयल फैमिलीज में मिलते हैं। जो उच्च वर्ण के परिवार हुआ करते थे उन्हीं में हमें सती प्रथा के कुछ उदाहरण मिलते हैं। तो ये आपको याद रखना है सती प्रथा के बारे में।
आगे बात करते हैं विधवाओं की। देखिए विधवाओं के बारे में ये था कि जो स्त्री विधवा हो जाती थी तो होता क्या था, जो उसके केस होते थे, जो उसके बाल होते थे, उनको काट दिया जाता था, राइट। तो इस प्रकार की प्रथा राष्ट्रकूट कालीन समाज में नहीं चलती थी। तो आपको याद रखना है कि जो विधवा है उनके सर के बाल काटा जाना, इस तरीके की प्रथा जो है उसका प्रचलन नहीं था राष्ट्रकूटकालीन समाज में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इससे भी पता चलता है कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है उसमें जो महिलाएं थी उनकी बेहतर स्थिति थी। जैसे कि यहाँ पर हम लोगों ने बात की कि जो महिलाएं हैं उनको प्रॉपर्टी और लैंड पर अधिकार है। यहाँ पर हम लोगों ने बात की कि जो महिलाएं हैं जब वो विधवा हो जाती हैं तो जो एक प्रथा थी कि उनके सर के बाल काटे जाने हैं, तो ऐसी किसी प्रथा का प्रचलन यहाँ पर नहीं मिलता है राष्ट्रकूटकालीन समाज में, तो आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं, कुछ और बातें करते हैं विधवा से संबंधित। देखें, देखिए बात करते हैं विधवा के पुनर्विवाह की, तो इसके बारे में अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने बात की। देखें, देखिए विधवाओं का जो पुनर्विवाह है वो अपर कास्ट में तो अलाउ नहीं था, तो आपको याद रखना है कि जो उच्च वर्ण है, राइट, जो उच्च वर्ग है वहां पर तो विधवाओं का पुनर्विवाह जो है वो अलाउ नहीं था या फिर रेयर था, याद रखना इसके बारे में। लेकिन जो समाज का निचला तबका है, लोअर कास्ट है, जो निम्न वर्ग वाले लोग हैं, वहां पर विधवाओं के पुनर्विवाह किए जाते थे, तो ये भी आपको याद रखना है। एक और प्रथा है देवदासी, राइट, ये भी स्त्री से संबंधित है, ये भी महिला से संबंधित है। इसमें क्या होता है, इसमें किसी लड़की को क्या होता है उसके साथ में कि जो एक लड़की है उसकी शादी कर दी जाती है जो मंदिर के देवता हैं उनके साथ में, और उनको उस देवता की दासी बना दिया जाता है, तो इसी को कहा जाता है देवदासी। और वो जो लड़की है वो ता उम्र जो है इस देवता की सेवा करती है, मंदिर में ही रहती है, मंदिर में खाती है, मंदिर में सोती है, पूरी उम्र जो है वो इसी मंदिर में रहती है, इस देवता की उसको दासी बना दिया जाता है। यही है आपका देवदासी प्रथा। तो ये जो देवदासी प्रथा थी ये राष्ट्रकूटकालीन समाज में इसका प्रचलन था, तो आपको याद रखना है कि देवदासी प्रथा का राष्ट्रकूटकालीन समाज में प्रचलन था, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है, राइट। देखिए यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं कि जो राष्ट्रकूट वंश है उसके समाज के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, उससे संबंधित जो इंपोर्टेंट फैक्ट्स हैं उसको हम लोग देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है उसमें जो महिलाएं हैं उनकी थोड़ी बेहतर स्थिति थी, और ख़ास कर कि जो नीचे वर्ग की महिलाएं हैं, जो निम्न वर्ग की महिलाएं हैं, उनकी थोड़ी बेहतर स्थिति थी, इसके बारे में आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने बात की कि जो वर्ण व्यवस्था है, जो राष्ट्रकूटकालीन समाज की जो वर्ण व्यवस्था है, जो चार वर्ण हैं और उसमें भी जो पहले दो वर्ण हैं ब्राह्मण और क्षत्रिय, इनकी बेहतर स्थिति थी, ये बेहतर स्थिति में थे, समाज में इनका बहुत ऊंचा स्थान था, राइट। लेकिन ये दूसरे वर्ण है वैश्य और शूद्र, इनकी स्थिति अच्छी नहीं थी। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने बात की थी इसके बारे में कि जो वैदिक स्कूल हुआ करते थे, वैदिक स्कूलों में क्षत्रियों के बच्चे और ब्राह्मणों के बच्चे तो अलाउ थे, उनको तो पढ़ना, उनको तो अनुमति थी पढ़ने की, लेकिन जो वैश्य वर्ण के बच्चे थे और शूद्र वर्ण के बच्चे थे उनको वैदिक स्कूलों में पढ़ना अलाउ नहीं था, उनको अनुमति नहीं थी। तो आपको इसके बारे में याद रखना है। यहाँ पर कुछ और फैक्ट्स हम लोग देख रहे थे राष्ट्रकूट कालीन समाज से संबंधित। आपको याद रखना है कि जो राष्ट्रकूट कालीन समाज है ये वर्ण व्यवस्था पर आधारित एक समाज था। तो इस सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, भूलना नहीं है। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने बात की थी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन था, राइट, जो राष्ट्रकूटों का एडमिनिस्ट्रेशन था, जो उनका प्रशासन था, जो उनका एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन था, राइट, या फिर कहें कि जो उनका प्रशासन था वो कौन-कौन सी इकाइयों में बटा हुआ था, तो इसके बारे में हम लोगों ने बात की थी। देखें, देखिए जो राष्ट्रकूट वंश है उसका जो प्रशासन है उसमें सबसे बड़ी इकाई है मंडल, जिसको राष्ट्र भी कहा जाता है। ये जो है इसका हेड होता था राष्ट्रपति। राष्ट्र जो है वो विश्व में बटा होता था, इसका हेड था आपका विषयपति। विषय जो है वो नाडूज में बटा होता था, नाडूज में, और इसका हेड होता था नाडू गोवाड़ा। तो आपको याद रखना है। और नाडू, नाडू को आप तहसील समझ सकते हैं। नाडू जो है वो ग्रामों में बटा होता था, ग्राम का हेड होता था ग्रामपति या फिर ग्रामिक। तो ये आपको याद रखना है कि सबसे बड़ी इकाई मंडल या फिर राष्ट्र और सबसे छोटी इकाई ग्राम, राइट। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने बात की थी कि जो राष्ट्रकूट वंश है और उसमें जो राजा है, जो शासक है, उसका जो पद है वो वंशानुगत है। राजा के बाद में जो सबसे महत्वपूर्ण पदाधिकारी है उसका नाम है चीफ मिनिस्टर, जिसको कहा जाता था महासंधि विग्राही, राइट। चीफ मिनिस्टर के अंडर तीन पदाधिकारी काम करते थे। एक है आपका कमांडर जिसको कहा जा रहा है दंडनायक, दूसरा है फॉरेन मिनिस्टर जो है आपका महाछप्ताधिकारी, और तीसरा है प्राइम मिनिस्टर या फिर महामात्य, इसी को कहा जाता है पूर्णामात्य। तो देखिए ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद रखने हैं, भूलना नहीं है बिल्कुल भी। इस डिस्कशन में इतना ही, इससे आगे का डिस्कशन हम लोग कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं राष्ट्रकूटों की इकोनॉमिक कंडीशन के बारे में, उनकी अर्थव्यवस्था के बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे रिलीजियस कंडीशंस के बारे में कि जो राष्ट्रकूटकालीन समाज है और वहाँ पर रहने वाले लोग हैं वो कौन-कौन से धर्म को फॉलो करते थे, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इनकी धार्मिक स्थिति के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो बने रहिएगा साथ। Thank you.